नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर exams में। दोस्तों, सामान्य हिंदी प्रश्नोत्तरी का यह दसवां वीडियो है और यह वीडियो आपके आगामी exam Allahabad high court group C group D steno driver UP triple C junior assistant के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, यूपीपीसीएस 2024-25, बीपीएससी, एमपीपीसीएस सहित कई पेड कोर्स चल रहे हैं हमारे। अगर आप हमारा कोई पेड कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो eight five six four double eight zero five three zero या nine six nine six zero six six zero eight nine पर कॉल या व्हाट्सअप करके पेड ग्रुप की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो ये वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं आज का पहला प्रश्न। अ उपसर्ग से बना शब्द बताइए। चार शब्द दिए गए हैं, इनमें से कौन सा एक शब्द जो है अ उपसर्ग से बना है? अनीति, आगमन, अत्यंत और अनुज। इसमें जो अ उपसर्ग से बना शब्द है वह आपका ऑप्शन ए है। अनीति जो है इसमें आ, जब इसका विच्छेद करेंगे तो इसमें जो होगा वह अधन नीत, यह जो है इसमें अ उपसर्ग से बना है। आगमन में इसमें दीर्घ आ उपसर्ग है। अत्यंत में अति उपसर्ग जुड़ा हुआ है, अति धन अंत, इसमें अति उपसर्ग जुड़ा हुआ है। और अनुज में जो है अनुपसर्ग जुड़ा हुआ है, अनुज में अनुपसर्ग। तो इसका ऑप्शन ए सही है, अनीत में अ उपसर्ग से बना जो है शब्द है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। मैया मैं तो चंद्र खिलौना लहूं, मैया मैं तो चंद्र खिलौना लहूं, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? उत्प्रेक्षा, अतिशयोक्ति, मानवीकरण अलंकार या रूपक अलंकार। तो इसका सही आंसर आपका ऑप्शन डी है। इसमें जो है रूपक अलंकार का प्रयोग किया गया है, तो इसका ऑप्शन डी सही है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, मैं यह काम नहीं किया हूं, मैं यह काम नहीं किया हूं, इस वाक्य का शुद्ध रूप लिखिए। मैं यह काम नहीं किया हूं, इसका शुद्ध कौन सा वाक्य है? आपके सामने चार ऑप्शन दिया गया है, ऑप्शन आप लोग ध्यान से पढ़िए। तो इसका जो शुद्ध रूप हो जाएगा वो हो जाएगा मैंने यह काम नहीं किया है, इसका बी ऑप्शन सही है। मैंने यह काम नहीं किया है, इसका शुद्ध रूप हो जाएगा मैं यह काम नहीं किया हूँ का, तो इसका ऑप्शन बी सही है।
अलक, अलिक दोनों संस्कृत शब्द हैं, का अर्थ क्या होगा? आपके सामने चार ऑप्शन है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा अलक का जो अर्थ होता है वह होता है केश, और अलिक का जो अर्थ होता है वह मस्तक। इसका ऑप्शन ए सही है, केश और मस्तक। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा विकल्प धरती, धरती का पर्यायवाची नहीं है? मेदिनी, तरणी, वसुंधरा, पृथ्वी। तो इसमें सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, तरंगिणी या तरंगिणी है। तरंगिणी जो है यह आपका नदी का पर्यायवाची है, नदी का। बाकी मेदिनी, वसुंधरा, पृथ्वी ये तीनों जो है धरती के पर्यायवाची हैं। इसका ऑप्शन बी सही है। दशानन, दशानन में कौन सा समास है? ये बहुत आसान सा क्वेश्चन है। दशानन, इसमें जो है बहुव्रीहि समास है, इसका ऑप्शन ए सही है। दशानन में बहुव्रीहि समास है। थाली का बैगन, थाली का बैगन मुहावरे का अर्थ क्या होगा? थाली का बैगन मुहावरे का अर्थ क्या होगा? इसका सही आंसर आपका हो जाएगा किसी एक पक्ष और कभी किसी एक पक्ष और कभी दूसरे पक्ष में रहना। इसका ऑप्शन सी वाला सही है। थाली का बैगन होना मुहावरे का जो अर्थ होगा कभी एक पक्ष और कभी दूसरे पक्ष में रहना जो है थाली के बैगन का मुहावरे का अर्थ हो जाएगा। जैसे कि वर्तमान में जो नेता लोग हैं उन पर यह मुहावरा बहुत ज़्यादा सटीक बैठता है कि सारे नेता जो हैं थाली के बैगन होते हैं, कभी किसी पार्टी में तो कभी किसी पार्टी में। सहयोगी, सहयोगी का सही विलोम शब्द है, सहयोगी का सही सही विलोम शब्द है सहपाठी, प्रतियोगी, सहकर्मी, विरोधी। तो सहयोगी का जो सही विलोम शब्द हो जाएगा वह प्रतियोगी हो जाएगा। इसका ऑप्शन बी सही है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला जो क्वेश्चन है, छंद का नाम बताओ, इसके प्रत्येक चरण में 24 मात्राएँ होती हैं और ग्यारहवीं मात्रा पर यति होती है, तो वह कौन सा छंद होता है? तो यह रोला छंद होता है। इसका ऑप्शन सी सही है। कंठ से उत्पन्न होने वाले वर्ण हैं, किन वर्णों का उच्चारण जो है स्थान कंठ है, आपको यह बताना है। ऑप्शन चार दिए गए हैं, ऑप्शन आप लोग ध्यान से पढ़िए। तो इसका आंसर जो है ऑप्शन ए, का वर्ग के जो वर्ण होते हैं उनका उच्चारण स्थान कंठ होता है, और चा छा का जो उच्चारण स्थान वह तालव्य है, तालव्य। तो इसका ऑप्शन ए सही है। गा और घा का उच्चारण स्थान जो है वह कंठ से। आडंबर का पर्यायवाची शब्द नहीं है, पाखंड, ढकोसला, ढोंग, दर्प। तो इसमें दर्प जो है यह आडंबर का पर्यायवाची नहीं है। बाकी तीनों जो है पाखंड, ढकोसला, ढोंग, ये तीनों आडंबर के पर्यायवाची शब्द हैं। दर्प जो है यह घमंड का पर्यायवाची है, घमंड, अभिमान, इसके पर्यायवाची दर्प है। इसका ऑप्शन डी सही है।
निम्न में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? चार शब्द दिए गए हैं, इनमें से कौन सा एक शब्द जो है पुल्लिंग है? इसमें आपको साफ दिख रहा है दंपत्ति, दंपत्ति शब्द जो है यह पुल्लिंग का शब्द है, इसका ऑप्शन डी सही है। विद्यालय की शोभा वही बढ़ा सकता है जो अनुशासन में रहे। विद्यालय की शोभा वही बढ़ा सकता है जो अनुशासन में रहे, यह वाक्य यह किस वाक्य का उदाहरण है? प्रश्नवाचक वाक्य, मिश्र मिश्र वाक्य, संयुक्त या सरल वाक्य। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, यह जो है मिश्र वाक्य का उदाहरण है। विद्यालय की शोभा वही बढ़ा सकता है जो अनुशासन में रहे, तो इसका ऑप्शन बी सही है। बा तजुर्बा, बा तजुर्बा में उपसर्ग जुड़ा हुआ है, इसमें जो मूल शब्द है वह तजुर्बा है और इसमें बा जो है उपसर्ग जुड़ा हुआ है, तो इसका ऑप्शन बी सही है। किस विकल्प में सभी शब्द तद्भव हैं? इसमें तद्भव पूछा जा रहा है, किस विकल्प में सभी शब्द तद्भव हैं? चार ऑप्शन दिया गया है, ऑप्शन आप लोग ध्यान से करके पढ़ लीजिए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, छकड़ा, काजल, खेत, ये तीनों जो हैं शब्दयुग्म यह आपका तद्भव है, तीनों शब्द जो हैं ये तद्भव के शब्द हैं, तो इसका ऑप्शन बी सही है। निम्नलिखित में से वाक्य के शुद्ध रूप का चयन कीजिए। चार, इनमें से कौन सा वाक्य जो है शुद्ध है आपको यह पहचानना है। आप लोग ऑप्शन को बहुत ध्यान से पढ़िए। तो इसका ऑप्शन ए सही है। वन में प्रातः काल का दृश्य बहुत ही सुहाना सुहावना होता है। वन में प्रातः काल का दृश्य बहुत ही सुहावना होता है, यह वाक्य जो है शुद्ध है, तो इसका ऑप्शन ए सही है। व्युत्पन्नमति, व्युत्पन्नमति शब्द के लिए सही वाक्यांश निम्न में से कौन सा है? जिसकी बुद्धि में तुरंत नई सूझ उत्पन्न हो, उत्तर ना देने की क्षमता वाला, जो फिर से उत्पन्न हुआ हो, या जो तत्काल शांत हो जाए। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, जिसकी बुद्धि में तुरंत नई सोच उत्पन्न हो, यानी अतिशीघ्र सोचने वाले के लिए जो एक शब्द होगा वह प्रत्युत्पन्न मति होगा। इसका ऑप्शन ए सही है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से तत्सम और तद्भव का कौन सा युग्म सही सही नहीं है? इसमें सही नहीं पूछा जा रहा है। वर्तिका बत्ती, वधु बहु, पौत्र पुत्र, वणिक बनिया। इसमें जो सही युग्म नहीं है वो आपका ऑप्शन सी है। पौत्र का जो तद्भव होता है वह पोता होता है, पोता। बाकी तीनों जो युग्म सही सुमेलित हैं। वर्तिका का बत्ती होता है, वधु का बहू होता है और वणिक का जो बनिया हो जाता है। इसका ऑप्शन सी सही है। पौत्र का पुत्र नहीं, यहाँ पर पोता होगा। निम्नलिखित में से कौन सा संधि विच्छेद सही है? इसमें सही पूछा जा रहा है। चार शब्द दिए गए हैं और उनके सामने जो है संधि विच्छेद दिए गए हैं। महाविद्यालय, मध्वर्य, महर्षि, व्याकुल। इसमें आप लोग देख पा रहे होंगे कि इसमें जो मध्वर्य का संधि विच्छेद है वो आपका सही है, मधुधन अरि। और इसमें जो है यण संधि है, यण संधि है। महाविद्यालय का जो संधि विच्छेद हो जाएगा महाधन विद्यालय हो जाएगा। महर्षि का जो, जो संधि विच्छेद होता है वह आपका महाधन ऋषि हो जाएगा, अर्षि नहीं महाधन ऋषि हो जाएगा। व्याकुल में जो है आपको वी धन आकुल हो जाएगा, वी धन आकुल। तो इसका सही संधि विच्छेद हो जाएगा व्याकुल का। तो इसका सही आंसर जो है आपका ऑप्शन बी है। हम चूड़ियां पहन रहे हैं, हम चूड़ियां पहन रहे हैं वाक्य की क्रिया किस काल की है? इसमें काल बताना है, अपूर्ण वर्तमान काल, सामान्य वर्तमान काल, पूर्ण वर्तमान काल या संदिग्ध वर्तमान काल। इसमें अपूर्ण वर्तमान काल है, इसका ऑप्शन ए सही है। प्रेमचंद के मरणोपरांत उनकी कहानियां किस कहानी संग्रह के नाम से प्रकाशित हुई? सूखा सरोजर सरोवर, निर्मल सरोवर, मान सरोवर या जगत सरोवर। तो प्रेमचंद जी की, प्रेम जी की, प्रेमचंद जी के मरणोपरांत जो है उनकी जो कहानियों का संग्रह किया गया था उसका नाम जो है मान सरोवर है। इसका ऑप्शन सी सही है। जब प्रथम वर्ण व्यंजन और दूसरा वर्ण स्वर हो तो उनके मध्य कौन सी संधि होगी? यण, स्वर, व्यंजन या दीर्घ। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, व्यंजन संधि होगी। जब प्रथम वर्ण व्यंजन और दूसरा वर्ण जो है स्वर हो तो उसमें उनके मध्य जो संधि होगी वह व्यंजन संधि होगी। इसका ऑप्शन सी सही है। दोस्तों अगर आप Allahabad high court steno group C group D की कंप्लीट तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारा पेड ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आपको कंप्लीट study material दिया जाएगा, PDF notes, recorded classes, test series, सब कुछ जो है आपको प्रोवाइड किया जाएगा। और यह कोर्स आप हमारे study for civil services के ऐप पर परचेज कर सकते हैं। इस समय डिस्काउंट भी चल रहा है तो आप लोग जो है डिस्काउंट का लाभ उठा सकते हैं और अपनी तैयारी को और बेहतर कर सकते हैं। निम्नलिखित में से किस विकल्प में सभी शब्द पुल्लिंग के हैं? चार ऑप्शन दिया गया है। किस विकल्प में है सभी शब्द जो है पुल्लिंग के, आपको यह पहचानना है। ऑप्शन आप लोग ध्यान से पढ़िए। तो इसका सही आंसर आपका ऑप्शन डी है, प्लेटफॉर्म, प्राधिकरण, गिरोह। ये तीनों शब्द जो है ये आपका पुल्लिंग के शब्द हैं। इसका ऑप्शन डी सही है।
एक अनार सौ बीमार लोकोक्ति का अर्थ क्या होगा? एक अनार सौ बीमार लोकोक्ति का अर्थ क्या होगा? उसका सही आंसर आपका ऑप्शन सी है, एक वस्तु के ग्राहक अनेक, एक वस्तु के ग्राहक अनेक जो है एक अनार सौ बीमार लोकोक्ति का अर्थ हो जाएगा। इसका ऑप्शन सी सही है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन जो है संस्कृत का क्वेश्चन है। संस्कृत भिन्नात्मक शब्दयोग में निर्वाद और निर्विवाद का उचित अर्थ क्या है? आपके सामने चार ऑप्शन दिया गया है, निंदा भ्रम, विवाद रहित मित्रता, निंदा विवाद रहित, निष्कासन भाईचारा। इसमें सही आंसर आपका हो जाएगा, वह हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। निर्वाद का जो अर्थ होता है वह निंदा होता है, निंदा, और निर्विवाद का जो अर्थ हो जाएगा वह विवाद रहित, विवाद रहित। तो इसका ऑप्शन सी सही है। तो दोस्तों यह कुछ महत्वपूर्ण सामान्य हिंदी के प्रश्नोत्तरी थी जिसको हम लोग इस वीडियो के माध्यम से कवर कर चुके हैं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।